दोस्तों, अगर आप भी google pay का यूज़ करते हैं और आपने किसी को पेमेंट ट्रांसफ़र किया है या फिर किसी ने आपको पेमेंट ट्रांसफ़र किया है और वहाँ पर जो पेमेंट है वो प्रोसेसिंग में है या पेंडिंग में है, अब तक पैसा ट्रांसफ़र नहीं हुआ है और बैंक से पैसा भी कट चुका है, तो कैसे आपको इस अमाउंट को वापस लेके आना है, अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करवाना है, इस वीडियो को ध्यान से और पूरा ज़रूर देखिएगा, तभी आप समझ पाएंगे। क्योंकि दोस्तों ये problem मेरे साथ में हुई थी और मैं आपको लाइव प्रूफ भी दिखाऊंगा ताकि कहीं भी आपको कोई problem ना हो और आपको इजीली समझ में आ पाए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar Tech। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं डायरेक्टली फ़ोन की स्क्रीन पर।
अब दोस्तों आप देख पाएंगे कि यहाँ पर हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर और यहाँ पर देखिएगा google pay की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में अभी मैं हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पर एक सौ पच्चीस रुपये का जो अमाउंट है वो अभी भी यहाँ पर पेंडिंग और प्रोसेसिंग में चल रहा है। अभी तक यहाँ पर जो है पेमेंट नहीं मिला है। दोस्तों हो सकता है कि आपका अमाउंट ज़्यादा हो, पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार या दो हज़ार, तो आपको बस वही स्टेप फॉलो करने हैं जो मैं आपको बताने वाला हूँ। और दोस्तों यहाँ पर अगर मैं आपको इसके अंदर जाके दिखाऊं क्लिक करके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी भी यहाँ पर जो है प्रोसेसिंग दिखा रहा है। तो अभी इसको ठीक कैसे करना है ताकि हमारा जो अमाउंट है या तो उसके अकाउंट में चला जाए जिसको हम पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हैं, या फिर हमारे बैंक खाते में वापस आ जाए। दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले करना यह है कि आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको सबसे पहले सेवन डेज़ का आपको वेट करना पड़ेगा, यानी कि सात दिन का आपको टाइम लगता है। और ये जो पेंडिंग में है या प्रोसेसिंग में अमाउंट है ये सात दिन के अंदर अंदर आपको वापस मिल जाता है, या फिर आप जिसको पैसा ट्रांसफ़र करते हैं उसको उसके खाते में ये पैसा चला जाता है। लेकिन दोस्तों फिर भी अगर नहीं होता है, आपको लग रहा है कि यार मुझे बहुत जल्दी है, तो आप एक काम कर सकते हैं, आप जैसे google pay एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको सबसे पहले ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में जाना है और सबसे पहले आपको जैसे आप ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में जाएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे आपकी ट्रांजैक्शन दिखेगी। और जो भी दोस्तों आपके ट्रांजैक्शन है, आपको करना ये है कि सबसे पहले आपको उस ट्रांजैक्शन के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही दोस्तों आप क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर देखिएगा आपको यहाँ पर सिंपल दिखेगा ट्रांजैक्शन आईडी, ठीक है, गूगल ट्रांजैक्शन आईडी, और इसके नीचे जो ट्रांजैक्शन आईडी है ये आपका ट्रांजैक्शन आईडी होती है। या तो आपको इसको याद रखना है या कहीं लिख लेना है, या फिर आप जो है अपना जो है ट्रांजैक्शन जिस दिन आपने पेमेंट किया था उस दिन का डेट आपको पता होना चाहिए, तभी आपको यहाँ पर हेल्प मिल पाएगी। जैसे यहाँ पर देखिएगा, मैं, मुझे यहाँ पर डेट पता चल चुका है कि तीस तारीख को मेरा पेमेंट इतने टाइम में जो है अभी पेंडिंग चल रहा है, ठीक है। तो अभी अब करना क्या है कि आपको डायरेक्टली जो है स्टेप को फॉलो करना है, आपको दोबारा से बैक आना है होम बटन पे, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर जो है बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो सबसे ऊपर आपको आपका प्रोफाइल दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा आपको क्लिक करना पड़ेगा सबसे ऊपर और जैसे ही आप क्लिक करेंगे अब यहाँ पर जो भी आपका मोबाइल नंबर है आपको दिख जाएगा। आपको सबसे पहले नीचे आना है, सेटिंग्स में आपको क्लिक करना होगा और सेटिंग्स में जैसे आप क्लिक करते हैं अब दोस्तों आप यहाँ पर देख पाएंगे यहाँ पर है हेल्प एंड फीडबैक, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है हेल्प एंड फीडबैक पे। हालांकि ये ऑप्शंस आपको बाहर भी मिल जाता है, जैसे हम हेल्प एंड फीडबैक पे क्लिक करेंगे अब दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे, तो आपको सबसे पहले गेट हेल्प वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है और जैसे आप यहाँ पर गेट हेल्प पे क्लिक करेंगे अब दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जब भी आप इस प्रोसेस को फॉलो करें तो आप हमेशा सुबह 10 बजे से लेकर शाम को 6 बजे के बीच ही स्टेप को फॉलो करें, क्योंकि तभी आपको यहाँ पर हेल्प मिल पाती है। और यहाँ पर देखिएगा अभी यहाँ पर बहुत सारे आपको सामने ऑप्शंस है, अगर आप नीचे आते हैं तो आपको यहाँ पर बहुत सारे अलग-अलग ऑप्शंस दिख जाते हैं। लेकिन यहाँ पर देखिएगा दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिखता है सबसे नीचे, यहाँ पर लिखा हुआ है कॉन्टैक्ट सपोर्ट, आपको बस क्लिक करना है यहाँ पर। और जैसे दोस्तों आप क्लिक करते हैं उसके बाद आपके सामने एक नया पेज खुलकर आ जाता है। थोड़ा सा लोडिंग लेगा पेज, तो आपको वेट करना है। और यहाँ पर देखिएगा बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो यहाँ पर देखिएगा तो आप डायरेक्टली यहाँ पर जो है कॉन्टैक्ट अस वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने इस तरीके से आएगा। अब problem क्या है कि आपका जो भी दिक्कत है, परेशानी है, आपको यहाँ पर लिख लेना है। अगर आपका प्रोसेसिंग में चल रहा है, अमाउंट पेंडिंग है, तो आप यहाँ पर पेंडिंग लिख सकते हैं, ठीक है। या फिर अगर प्रोसेसिंग चल रहा है तो आप यहाँ पर प्रोसेसिंग अमाउंट लिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे से नेक्स्ट स्टेप दिख रहा है लिखा हुआ, आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप क्लिक करते हैं अब यहाँ पर देखिएगा आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस खुलकर आ जाएंगे। अब यहाँ पर लिखा हुआ है अमाउंट नॉट क्रेडिटेड, यानी कि अमाउंट अब तक क्रेडिट नहीं हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर देखिएगा अलग-अलग ऑप्शंस आपको दिख जाएंगे, लेकिन आपको सबसे पहला वाला जो ऑप्शन है ना अमाउंट नॉट क्रेडिटेड, तो आपको उसको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी आपके सामने जो है यहाँ पर जो है चैट का ऑप्शन दिख रहा है, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पर चैट क्लोज दिखा रहा है, बिकॉज अभी यहाँ पर दिखेगा कि आज संडे है जिस दिन मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो इस वजह से यहाँ पर कस्टमर केयर से बात नहीं हो पा रही है। अब प्रॉपर तरीके से अगर आपको जानना है कि कैसे बात करनी है तो इस पर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आई बटन पर लिंक मिल जाएगा। आपको डायरेक्टली जो है कस्टमर केयर से बात करनी है चैट के थ्रू, और जैसे ही आपका कॉल कनेक्ट हो जाएगा चैट में तो आप हिंदी में ही बात कर सकते हैं। आपको डेट बताना होगा, टाइम बताना होगा, और आप बताएंगे कि आपका ये problem है, आपका अमाउंट पेंडिंग में है, और आपका अमाउंट जो है डायरेक्टली 3 से 4 दिन में आपके बैंक खाते में रिफंड आ जाएगा।
आई होप दोस्तों आपको इस वीडियो से हेल्प मिली होगी और आप समझ गए होंगे कि कैसे आपको जो भी पेंडिंग या प्रोसेसिंग अमाउंट है कैसे आपको गूगल पे से उसको क्लियर करना है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आपकी problem सॉल्व हो चुकी हो तो comment ज़रूर करें और फिर भी अगर problem सॉल्व नहीं हुई हो तो comment ज़रूर करें। साथ साथ में आप Facebook Instagram पर भी मुझे मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी मिलते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और नए वीडियो के साथ में। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। So thank you.